आज हम करेंगे स्काउट प्रार्थना जो भारत स्काउट एंड गाइड में जिस धुन में की जाती है इसकी विशेष्टा ये है कि इस प्रार्थना में स्थाई के बाद जब अंत्रा लिया जाता है तो चारों अंत्रे कांटिन्यूटी में ले लिया जाते हैं स्थाई प्रार्थना के शुरुवात में और अंत्र में लिया जाता है और लगबग दो मिनट के अंदर इस प्रार्थना को कम्प्लीट करना होता है तो आज हमें आपको हर्मोनियम पर बताने जा रहे हैं कि इस प्रार्थना की धुन कैसे निकारी जाएगी जैसे पांचमा काला है हाला कि इसको उच्छे पिछ पे गाया जाता है लेकिन मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं जो भी प्रार्थना बताऊं वो छोटे बच्चे उसे असानी से कर सके हम जैसे पांचमे कालाशी से श्चुवात कर रहे हैं कौन कौन से स्वर लगेंगे इस पर ध्यान दीजिए इसके बाद से दिया करना हमारी आत्मारे शुच उत्मारे लिए इसके बाद हमारे ध्यान में आओ प्रभु आखो में बस जाओ हमारे ध्यान में आओ रभु आखो में बस जाओ अत्य मेरे दिल में आकर ले परमचु थी इसके बाद बहादो प्रेम की गंदा दिलों में प्रेम का सागर हमें आपस में मिल जुपर प्रभु आदेना सिखाने ना हमारा कर्म होसे वा हमारा धर्म होसे वा सदा इमान होसे वा वतन के वास्ते जीना वतन के वास्ते मरना वतन पर जाफिदा करना तर्व मत वुसिका जाफिदा तर्या करना आए मक्तिका अमेह करना जाफिदा तर्या करना आप जाफिदा तर्मा मेरे शुदिना तो इस तरीके से हमने देखा इस पूरी परार्थना को हमने कर लिया यह जो परार्थना हम कर रहे हैं इसके जो विद्याले में परार्थना की जाती है उसमें इसकी धुन कई बार अलग भी होती है लेकिन स्काउट एंड गाइट के कैम्प में जहां भी आपने यह परार्थना करनी है इसमें यही धुन रहेगी और इसी तरीके से इसको गाय जाएगा मुझे अमीद है स्काउट एंड गायत वाले बच्चे इस बात को फोलो कर पाएंगे और मेरी बात को समझ पाएंगे जैसा की स्काउट में है उसी तरीके से इसको वहां गाना है और अगर हर्मोनियम पर आप सीखना चाहते हैं तो इस पर ये सुर जो मैंने बताएं है इसके एक औरिंगर अगर आप गायेंगे तो सभी बच्चों की वाज इसमें जो भी केंप में होंगे सब की वाज मिलेगी इसी उमिद के साथ धन्यवाद